तो इस वीडियो में मैं आप लोगों को कुछ भी ऐसा नहीं बोलने वाला कि आप लोगों को कोई ऐप डाउनलोड करना है या कोई वेबसाइट में जाकर रजिस्टर करना है तो आप लोगों को Redeem Code मिलेगा। बस आप लोगों को एक छोटी सी चीज़ इनेबल कर लेनी है, उसके बाद आप लोगों को गूगल प्ले का Redeem Code मिल जाएगा और उससे आप जो मर्जी कर सकते हो। और वो इनेबल करने के लिए आप लोगों को गूगल प्ले स्टोर पर आ जाना है। उसके बाद ना यहाँ पे आप लोगों को अपना जो लोगो होता है इसके ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पे ना आपका ऐसा कुछ प्ले पॉइंट्स करके लिखा हुआ आ रहा होगा, बट अगर नहीं आ रहा तो आप लोगों को ना कोई भी ट्रांजेक्शन करनी है गूगल प्ले के जो Redeem Code होते हैं उससे, फिर ये आने लग जाएगा। और जैसे मेरा आ रहा है, और इसमें कुछ ऐसा होता है जो भी आप गूगल प्ले की Redeem Code की ट्रांजैक्शन करोगे ना, आप मतलब कोई भी इन गेम परचेस करोगे कोई भी ऐप में या कोई भी बुक परचेस करोगे जैसे प्ले स्टोर से Redeem Code के जरिए, तो आप लोगों को ना हर पाँच रुपये के मतलब यूज़ पे आपको एक पॉइंट मिलेगा और उन पॉइंट्स को आप ना बाद में आके यहाँ पे यूज़ पे क्लिक करके Redeem Code पे भी बदल सकते हो। और अब मुझे पता है आप लोग सोच रहे होगे कि हर पाँच रुपये की ट्रांजेक्शन में आपको एक पॉइंट ही मिलेगा, तो इससे तो आप लोगों का कुछ ज़्यादा टॉपअप नहीं हो पाएगा। इसमें ना हर वीक ऑफर आती रहती है कि आपने जैसे मैं करके दिखा रहा हूँ आप लोगों को कि जैसे नीचे जाके यहाँ पे ऑफर आएगी कि आप लोग ना कोई ऐप डाउनलोड करना है तो आप लोगों को जितने भी पॉइंट्स मिलेंगे, जैसे फाइव पॉइंट टेन पॉइंट्स है, जितने भी आप लोगों को पॉइंट्स मिल जाएंगे, तो बस आप लोगों को ना उस ऐप को डाउनलोड करना है, कुछ भी उसे खोलना नहीं है, कुछ भी रजिस्टर नहीं करना उसमें, बस आप लोगों को डाउनलोड कर लेना और वैसे आप लोगों को वो पॉइंट्स मिलते जाएंगे। और ये हर वीक ऑफर मतलब चेंज होती रहती है, कभी ये कुछ पॉइंट मिलते हैं, कभी फाइव पॉइंट मिलते हैं, तो कभी टेन पॉइंट मिलते हैं, कभी हंड्रेड पॉइंट भी मिल जाते हैं। और तो और अगर आपने अभी तक ये इनेबल नहीं करा ना और अभी इनेबल करने जा ही रहे हो बस, तो मैं आप लोगों को एक बात सजेस्ट करना चाहूँगा कि ना आप सबसे जो पहली ट्रांजैक्शन होगी ना वो एकदम छोटे ट्रांजैक्शन कराना, उसके बाद ये इनेबल हो जाएगा, उसके बाद ना आप बड़ी ट्रांजैक्शन कराना उसके अगले सात दिनों तक। मतलब जैसे आज आपने इसे इनेबल कर लिया तो आपके ना कल परसों ना आपको एक ऑफर आ जाएगा मैसेज से, मतलब प्ले स्टोर से एक मैसेज आएगा कि अगले सात दिनों तक ना आप जो भी ट्रांजैक्शन करोगे उस पर आप लोगों को जितने की ट्रांजैक्शन करोगे ना उतने ही पॉइंट वापस मिल जाएंगे। जैसे अभी तो पाँच रुपये में एक पॉइंट मिल रहा है ना, पर तब पाँच रुपये में पाँच ही पॉइंट मिलेंगे, तो आप लोग तब बड़ी ट्रांजैक्शन करना और अभी छोटे ट्रांजैक्शन करके इसे इनेबल कर लो। और अगर आप लोगों को ना किसी की भी फ्री फायर आईडी हैक करनी है तो आप ये ऊपर वाली वीडियो देख सकते हो, और अगर आप लोगों को गेम खेल के पैसा कमाना है मतलब पेड कस्टम खेलना है तो आप ये नीचे वाली वीडियो देख सकते हो। तो गाइस आज की इस वीडियो में इतने ही, मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में।